नमस्कार आप देख रहे हैं न्यूज 18 बिहार ज्वारखंड और आज बेहद ही खास महमान के साथ हम उपस्थित हुए हैं तो सबसे पहले आपका परिशे उनसे कराना चाहेंगा हमारे साथ बिहार के सबसे मशूर बिहार मत कहिए भाई पूरे भारत के मशूर यूट्यूब सवाल कहां से साथ हैं क्योंकि जब कोई पत्रकार सामने बैठता है और सामने कहा जाता है भाई एक यूट्यूबर है क्योंकि यूट्यूबर की जो संगया है अब पत्रकारों वाली है जहां पर बड़े वाले कैमरे नहीं पहुंचते हैं वहां इनके छोटे मोबाइल मनिश एक 9 महीने की अवधी के बाद पहली बार सबसे बड़े मंच पर आप बैठे हैं धड़कन बढ़ी हुई है कैसा लग रहा है कुछ बोलना चाह रहा है पानी पीजिएगा क्या लग रहा है तो मेरा धड़कन क्यों बढ़ेगा और जिंदा हूँ तो धड़कन धड़केगा जरूर तो ऐसा कुछ नहीं है और सबसे पहले तो मैं धन्यवाद देना चाहता हूँ कि आपके मुख से एक सब्द निकला कि यूट्यूबर और उसके बाद निकला आपके मुख से कि जहां ब केमरा उस जगह पर पहुँच पाता है जहां पर बड़े केमरा नहीं पहुच पाता है तो इसके लिए आपको तहे दिल से धन्यवाद बहुत बहुत शुक्रिया क्योंकि हम लोग एक टीम की तरह काम करते हैं और हम लोग साथ मिलकर समाज की उन चीज़ों को निकालते हैं जहां तक सरकार की नज़र नहीं जाती है अब तक हैसा कहा जाता रहा है कोशिश हमारी ही होती है पराबर आपके बारे में जब भी आपकी तस्वीर सामय आती है आप आजाते हैं आप चैनलों पर दिखाई देते हैं सवाल ये आता है कि 9 महिने तक आपने एक सजा काटी है आप बिहार ही नहीं बिहार दूसरे प्रदेश की जेल में बंद रहे जहां ना आपकी भाशा बोली जाती थी जहां ना हिंदी थी ना आपकी भुझपूरी थी तो मिश्वर उस अवधी के बारे में बताइए देखे आप देश के किसी और भी कोने में जा सकते हैं जहां पे इंगलिस भी बोला जाता है लेकिन तामिल नाडू में थोड़ा सा इंगलिस भी बहुत कम बोला जाता है चुकि वो अपने भारत का एक राज्य है तो मैं उस राज्य का और उस राज्य के लोगों का अपमान तो कभी नहीं कर सकता और किसी भी मंच पे बैटके नहीं कर सकता मैं बिहार से जितना प्यार करता हूँ उतना ही तामिल नाडू से प्यार करता हूँ बिहारी से जितना प्यार करता हूँ उतना ही वहां के लोगों से प्यार करता हूँ मेरे साथ साजिस हुआ, नौ महीना के बाद मैं जिल से निकला और दिपावली के समय में कोट ने मेरे उपर से NSA हटा दिया, अगर मेरे उपर NSA नहीं लगा होता, तो सायद जितना भी FIR मेरे उपर हुआ था, दस FIR हुआ था चार बिहार में और छे तामिलाडों में, मैं दो मह महीना में उन सभी FIR में बेल लेके बाहर निकल जाता, क्योंकि जो धराएं थी, उन सभी धराओं में जो है, एक महीना से ज़्यादा कश्टडी नहीं लगता है, किसी भी वकिल से आप लोग पूछ सकते हैं, जब कोट ने क्वेस कर दिया, क्वेस मतलब खारीज, खारीज म नहीं है, ये कोट ने बताया, मेरा नौ महीना बरबाद हुआ, उस नौ महीना का मुआपजा कौन देगा, हम सड़क पे चलते हैं, तो अगर कुछ गलत करते हैं, तो सरकार हमारे उपर जुर्माना लगाता है, बिहार की सरकार ने मेरे जिंदिगी के उपर जो जुर्माना का मुआपजा कौन देगा, मेरी मा जो है, रोती रही, चलिए आपने मेरे साथ जो किया किया, आप यहाँ पे बैठे हैं, मैं यहाँ पे बैठा हूँ, आप से कुछ गलती होगा, तो क्या कैमरा मैन के उपर FIR होगा, क्या यहाँ पे पूरा एडिटिंग टीम के उपर FIR हो सब के उपर FIR किया गया, उन लोगों ने कौन सा गुना किया था, क्या वहाँ पे सविधान का पालन नहीं किया जाता है, क्या वहाँ पे पत्रकार का गला नहीं दबाया गया, चलिए मैं पत्रकार नहीं हूँ, मैं मानता हूँ, मैं एक यूट्यूबर हूँ, मैंने सुना कि सरकारे जो है पत्रकारों के कल्म से डरती है लेकिन यहां तो बिहार में सरकारे को यूट्यूबर से डर गिया उसके उपर एफईयर किया उसके दोस्तों के उपर एफईयर किया उसके रिष्तेदारों को नहीं छोड़ा उसके चैनल में काम करने वाले लोगों को नहीं मुझे सजा दिया जाए मुझे सलाखों के पीछे डाला जाए मुझे सूली पे चड़ाया जाए अत्याचार जाहे कल्यूग में होगा अत्याचार चाहे सत्यूग में होगा द्वापर में होगा त्रेता में होगा हर अत्याचार का हस्र वही होता है कल्यूग में चाहे धनास् खीक है आप घुमा फिरा के चंद्रगुप्त की तरफ ला रहे हैं चाणक के कौन हिसमें ना मैं चाणक्य हूँ ना मैं चंद्रगुप्त हूँ मैं उस भूमी से हूँ इसलिए मैं ये बात कह रहा हूँ क्योंकि भारत का सबसे दुनिया का सबसे मजबूत सासक जो है वो की बात है ये जो आरूप लगे उसके बारे उपर मैं किस चीज को साक्ष मानूंगा मैं साक्ष किस चीज को मानूंगा गूगल पे खबरे दिखाई जा रही है मैं उसको साक्ष नहीं मानूं सोसल मीडिया पे खबरे दिखाई जा रही है मैं उसको साक्ष नहीं मानूं तो म मैंने विडियो बनाए, आरजेडी के एक नेता है, डॉक्तर अनिल सहनी, जो MLC भी रहे हैं और विधायक भी रहें, उन्होंने 28 मार्च को फेस्बुक पे पोस्ट किया था, उसका स्क्रीन सोट, उसका डिटेल्स है मेरे पास, उन्होंने क्यों पोस्ट किया था फेस्बुक प में परिसान है, उनको परिसान किया जा रहा है, तामिलाडू के लोगों के द्वारा नहीं, तामिलाडू के सरकार के द्वारा नहीं, हर जगा कुछ लोग जो है देश विरोधी होते हैं, उन लोगों के द्वारा इन लोगों को परिसान किया जा रहा था, CBI जाच हो न, CBI जाच में जो है दूद का दूद और पानी का पानी निकल जाएगा, केंद्र सरकार को बदनाम करने के लिए एक एस्क्रिप्ट रचा गया था वहाँ पे, और उस एस्क्रिप्ट के बीच में मनिश का स्यफ खाड़ा हो गया, क्योंकि यहाँ पे लोकल सरकार, वहाँ पे लोकल सरकार, यह लोकल सरकार अपने लोगों के लिए आवाज उठाती, वो लोकल सरकार अपने लोगों के लिए आवाज उठाती, और दोनों लोकल सरकार अटेक करता केंद्र सरकार पे, कि तुम क्या कर रहे हो, और केंद्र अगर तामिलाडू के तरफ से बोलत गुछा है कि हम जितने लोगों को तो तमील में बोल रहा है उसकानुभात जो है चैनले यह आया था तो तो हम लोग मारी के भागाएंगे एक पर चाई धनुहें गुछ यह हूं यह औरहे है ओर हिनदि यह लोगों से पुछता है और मारता है वो जिदि सब्सक्राइब सब्सक्राइब eres बीजेपी वर्सेज आर्जेडियू और जेडियू कर रहे हैं? प्रत्यक्ष कीम पर्मान आम जाए यूटूब पे मेरे नाम से चैनल है और देखिये वहाँ पे कि मैंने ज्यादा सवाल किस सरकार से किया है सत्ता के सिर्फ सिंघासन पे जो बैठे रहेंगे उनी से सवाल करेंगे ना हमारा दाइत्वा क्या बनता है लेकिन समस्या क्या है ये विपक्षी पार्टी को कि आप कॉंग्रेस के तो बहुत सारे पेज पे मेरा विडियो से अर किया गया जब मसौडी में मैंने पूलिस वालों को रंगे हाथ से जब बीजेपी और जदियू की सरकार थी विहार में रंगे हाथ घूस लेते हुए पकड़ा वो विडियो बनाए आर्जेडी ने अपने पेज पे से अर किया की पत्रकार हो तो ऐसा जब आप विपक्ष में थे और मैं बीजेपी और जदियू से सवाल पूछ रहा था तो सबसे बढ़िया मनीज पत्रकार था और जब आप सत्ता में आए और आपसे सिर्फ चार सवाल पूछा कि आप एक मार्च को क्यूं गए थे और जब आप गए तो सिर्फ बर्डे का केक खाए हैं कि वहाँ पे स्टालिन जी से पूछे भी है कि मजदूरों के साथ देखिए ये सारा चीज जो है सिर्फ और कुमार जी गए थे और वहाँ पे मुखमंत्री जो है तामिलाडू में वह भी एगो राजा के बेटा ही है इस्टालिन जी उनसे वीडियो बनाते पूछते कि हम में सोसल मीडिया पे देखने को मिल रहा है कि बिहार के मजदूर परसान है इस्टालिन जी बोलते नहीं परसा था एक अख़वार में अमर उजला अख़वार में 21 फरवरी को पोर्टल पे लगा ये ख़बर 28 फरवरी को पपू यादो और डॉक्टर अनिल सहनी जी ने ट्वीट किया ट्वीटर पे एक मार्च को जो है बिहार के अख़वारों में आया दो मार्च को बिहार के अख़व दो मार्च को बिहार विधान सावा में हंगामा हुआ और तीन मार्च को मैं विडियो बनाया तो सब को छोड़के मनीज कस्यप को डालेंगे यह वह ही वह यह लोग डरे हुए है और इन लोगों जो भी है न अभी डिजिटल जबाना है अभी उद जबाना नहीं है कि तेल डा कि बिहार सरकार फिर से मुझे जेल में डाल दे लेकिन मजदूरों का एक बार जन्गरना करा दे जाती है जन्गरना हुआ न मजदूरों का जन्गरना करा दे कि कौन से गाउं से कौन से जिला से कितने लोग बाहर जाके मजदूरी करते हैं और किस टाइप का मजदूरी करत समान का अधिकार देता है और भेट भाव नहीं कर सकते हैं បरruff में लिखा हुआ है उसके पूरे बिहारी मों तो के मैं रहते हैं कि ठीक हुट करते हैम घो हम कोई भी कोना हो हम उतना ही प्यार करते जितना बिहार से करते हैं अगर कोई दूसरे राज का अपधान करेगा तो भी आ हम लोग क他 हैं के डैस stiff करते हैं क्यों एक लिएक अफंप करते लोग जो से इलो केस करेगा अभी जो लोग सुनेंगे से वो कहेंगे कि राज नेता बनने की तरफ आप बढ़ रहे हैं नेता बनना चाहते हैं नेता बनना क्या गुना है क्या गलत चीज है क्या नेता बनना क्या गलत लोग ही सिर्फ नेता बनेंगे क्या राजा का बेटा ही सिर्फ रा लेकिन यह मेरा सपना नहीं है मैं माइक के साथ जो काम करता था वो करता रहूंगा और मैं किसी से नहीं डरूँगा फिर माइक उठाऊंगा और ऐसा नहीं है कि बीजेप इसासीत परदेशों में जाके मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा वहां पर भी अगर कुछ गलत होगा तो य फ्लस चाहिए न जेट चाहिए कुछ हो नहीं हम बिहारी है बिहार के लोग हमारा सुरक्चा करेंगे हम बिहार का सुरक्चा करेंगे हम तो गूम रहे हैं यह देखिए हैं हम लोग अपराध मुक्त बिहार बनाना चाहते हैं और बिहार का पहचान जो है ना वह ट्वैलेट साफ करने वाले लोग हैं हम लोग देश से प्यार करने वाले लोग हैं सरहद पर गोली खाने का नौबत आता है तो बिहारी अपना सीना लेके वैसे ही होते हैं जब देश को बचाने की बारी आती है तो हम बिहारी वैसे ही खड़े होते हैं आईएस, IPS, डॉक्टर, इंजिनियर, CA, कार्पेंटर, वर्कर, फार्मर सब हमारा बिहार का पहचान है लेकिन अभी के समय में कुछ भरष्ट, नेता, दिमक की तरह बिहार की कुरसी प पैसे ले लिए हैं, अब हम का कहेंगे, राजाराम चंदर जी से भी सवाल कर दिया लोग, सीता जी को जो है फिर दुबारा बनवास हो गया, एक सवाल जहन में आ रहा है, तो आरोप की बात होगे, आरोप पर जो आपका कहना था, इस नौ महीने के गैप में कई बार ऐसा हमारा इंट्रेक्शन हुआ, बराबर उन तक अपनी पहुच बनाता रहा, मुझे ये बताए, जहां तक मुझे पता है, या फिर जहां तक मैं जानता हूं, कि जेल में एक दिवार होती है, जो जाली की तरह होती है, और तकरीबन 6-8 इंच की होती है, इस पार और उस पार मे देख पाते हैं, जब आप से लोग मिलने जाते थे, जब आप यहां आए, क्या भावनाए होती थी, अंदर क्या लगता था है, तामिल नाडू में मैं तीन महीना रोता रहा, हम लोग भावू कर दिया गया, मेरे कंपनी का एकाउंट सीज कर दिया गया, मेरी गलती थी तो म मैं अपने कंपनी के स्टाप को सेलरी देता था, उनका एकाउंट सीज कर दिया गया, जब लोग मिलने आते थे, दूसरे दूसरे राज्जियों से लोग मिलने आते थे, तो रोने के अलावा कुछ नहीं, मंगल बार और विरस्पत बार को हम लोग मिलते थे, बाकी सब दिन मैं अकेले रहता था, वहाँ पे तामिल नाडू में, हम लोग इतिहास के पन्नों में पढ़े हैं कि काला पानी का सजा होता है, आसाइद आप लोग अने भी पढ़ा होगा, मैंने देखा है, मैंने उस चीज को महसूस किया, नमक, चावल, इमली पानी, जो पानी पूरी मैंने चार महीना विताया हो, अगर मेरे उपर NSA नहीं लगा होता, जिसको कोट ने खारिज कर दिया, तो मैं साइद दो महीना के अंदर जेल से बाहर निकल जाता है, मुझे इस बात का अफसोस नहीं है कि मेरे उपर 6, 8, 10 FIR हुआ, टोटल मेरे उपर 18 FIR है, नेचर आप लो नेचर जाके देखिए, वैसे ब्यक्ति को जो है, इन लोगों ने देश्टरोही बनाने का प्रयास किया, कोट ने कहा कि नहीं, NSA इसको उपर नहीं लगता है, अब जब कोट ने, जिन लोगों ने NSA लगाया था, उनको गलत साबित कर दिया, तो वो लोग मुझे क्या जुर् मैंने देखा कि आज भी आजाद भारत में सरकार के खिलाप जो भी बोलता है गलत सरकार के खिलाप, कुछ सही सरकार भी है, अटल वियारी बाचपेई के समय में आप लोगों ने नोटिस किया होगा, किसी भी पत्रकार को कभी सलाकों के पीछे नहीं डाला गया, आज भी ज पूल गिरा था, वहाँ पर भी मनिस्का सेफ खड़ा था, मैंने 5000 में से 4000 विडियो केंद्र सरकार से सवाल पूछते हुए बनाया, कभी नहीं डाला, लेकिन कुछ सरकार जो है न, कंस वाली सरकार हो जाते हैं तो वैसे वैसे लोग जनता के खिलाप अत्याचार करते हैं, उसी अत्याचार का सिकार मैं मनिस्का से खड़ा, मुझे इस बात का अफसोस कता ही नहीं है, कि मैं जेल में गिया, एक बिना आपने कंस उन्हें कहकर खुद को कंहिया बताया है, क्योंकि आप जेल से जर्म ले रहे हैं, नहीं, मैं कंहिया नहीं हूँ, इस देश में जितने भी धर्म के रास्ते पे चलने वाले लोग है, वो सारे के सारे का नहीं है, धर्म के रास्ते पे चलने वाले सारे के सारे कंस है, सिर्फ मैं नहीं हूँ, धर्म के रास्ते पे आप चलते हैं, आप भी का नहीं है, यहां पे जो लोग बैटे हुए, वो सारे के सारे का नहीं है, ज आपने किसी का उत्र नहीं दिया आप उस गैप की बात मैं कर रहा था उस जेल में उस गैप के आर और पार एक तरफ आपकी माँ दिखती थी एक तरफ आपको निहार रही थी तो वो सिशुईशन के बारे में ज़रा बताई आप बहुत ही कड़ा बोलते हैं और आपने कई बा नाम नहीं रखूंगा यहां पर गाली दे के विडियो बनाए विडियो कर रहा है मनीश कस्यभ गुनागार है ना सजातो मनीश कस्यभ को मेरी मा को गंदी गंदी डाली क्यों दिये मेरे पिता जी आर्मी में है उनकी पत्नी जो है देश में सुरक्षित राज में बिहार राज में सुरक्षित महसुस नहीं कर रही है जरा सोचिए उनको गंदा गंदा गाली दिया गया हमें विडियो है मेरे पास सब कुछ है सब कुछ गंदा गंदा इतना गंदा गाली दिया गया है न कि आपका भी खुम्स खौल जाएगा मेरे साथ जो हुआ सो हुआ मुझे फर्क नहीं पड़ता लेकिन मेरे माँ के साथ जो अपमान हुआ है मेरे भाई के साथ जो अपमान हुआ है मेरे दादा जी का बनाया हुआ घर का जो कुरकी हुआ है वो जिन जिन लोगों ने किया है या तो मैं रहूंगा तो मैं उन लोगों से बदला लूँगा अब इनको जो करना है मेरे साथ कर ले लेकिन मैं जिन्दा रहूंगा तो मैं आप लोगों से बदला जरूर लूँगा मैं किसी को नहीं छोड़ने वाल सब्सक्राइब करते हैं लेकिन तथ्य परक बोलने का जमाना है क्योंकि कब कौन सी कह सकते हैं चोट कहां से लग जाए कहां नहीं जा सकता कई लोग हैं अगर सवाल पूछना चाहते हैं तो आप मैंने राजनीती के बारे में अभी नहीं सोचा है मैं बस मेरी मा के आसुओं का अपमान के बारे में सोचा है और मैं उस बदले की आग में जल रहा हूँ मैं लूंगा बदला मैं मजदूरों के अपमान के बारे में सोच रहा हूँ जो बिहार के मजदूरों के साथ दिन रात हर दिन अपमान होता है उसके बारे में सोच रहा हूँ और अभी भी मैं सिस्टम में हूँ आप से और हमसे ताकत वर कोन है हम लोग किसी के भी किसी से भी सवाल कर सकते हैं किसे के भी आखों में आखे डाल के बिना डरे सवाल कर सकते हैं, तो सबसे बढ़ियां तो यहीं जगा है, लेकिन भविष्य में क्या होगा, वो ना आपको पता है, ना मुझे पता है, ना मुझे पता था कि जेल से निकलने के बाद इतने बड़े चैनल पे मैं यहां पे बिहार में रहे, कंस की सरकार ना रहे, मैं इतना चाहता हूँ कि बिहार को बनाने वाले लोगों की सरकार रहे, बिहार को बरबाद करने वाले लोगों की सरकार ना रहे, अब आप लोग डिसाइड कर सकते हैं कि बिहार को आखिर बनाएगा कौन और बिहार को आखिर बरबा गा साथे छोटे छोटे जोटे प्लेट फोटे जया हूंद रहा है और इंस्टाग्राम पहो हो रहा है तो आगे आपका फूटर प्लेन क्या है यह कि अब ऐसे लोगों एप सब्सक्राइब करना है भो कमंड़रन की समर्पित मेरा संपध। चाहता हूँ देश की मिट्टी तुझे कुछ और दो तुझे कुछ और दो बस यहीं मेरा लक्त है यूट्यूब रहे ना रहे इंस्टाग्राम रहे ना रहे फेस्बूक रहे ना रहे हमारा देश रहना चाहिए हमारा राज रहना चाहिए और हमारे इमंदारी हमारे सीने में दढ़ातना चाहिए बस यहीं सोच है मेरा मनी जी हमने आपके fan following देखे हैं बहुत fan follower भी आपके लेकिन कुछ आलोचक भी हैं जो आपकी पत्रकारता की शैली को लेकर सवाल उठाते हैं मैं पत्रकार हूँ ही नहीं मैं आपको इस मंच के माध्यम से आमंत्रित करना चाहता हूँ चलिए बिहार के अस्पताल में सबसे बड़ा अस्पताल है ना PMCH में दिखाईए वहां की इस्तिती देखिए वहां पे मार के आपको भगा दिया जाएगा तो जहां पे एक पत्रकार जो है इस्तिती को दिखा रहा है उस पत्रकार को मार के भगा दिया जा रहा है वहां पे आप किस परकार का पत्रकार बनियेगा जिस भासा में वो लोग समझेंगे उसी भासा में समझाने के लिए हम लोगों को थोड़ा सा हाड बनना पड़ता है थोड़ा सा उस परकार के सब्दों का चैन करना पड़ता है, बिहार से तो वीडियो वाइरल है, पत्रकारों को PMCH ममार के भागाया गया, देखिए यूट्यूब पे वीडियो पढ़ाया कि ने, वो तो सांती से जाके पूछ रहे थे, कि भाई जो है, एस्ट्रेचर नहीं मिल उल्टा उनके उपर FIAR कर दिया गया, मनिश्वा तो जाएगा तो हिमत नहीं है कि कोई मार दे, नहीं मार सकता है, काई काई कि हम जानते हैं, कि हमारे साथ अगर जो जिस तरीके से सलूग करेगा, उसी तरीके से सलूग करेंगे हम, इस पूरे इंटर्व्यू के दोरान हमन काई बिहार में उससे पहले कोई बेटा अपना हाथ लगा दे, कि मा तुम रो मा तुमारे सारे कश्टों को मैं हर लूँगा, मैं उस परकार से बदला लूँगा, और मेरा यहीं टार्गेट है, बस उसके अलावा मेरा कुछ नहीं है, एक पीछे से हाँ, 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 के असपस है, देश के सारे लोग जो है बिहारी के बारे में ये सोचते हैं कि बिहार के लोग मेहनती होते हैं, किसी भी जगह पे जा सकते हैं, यहां तक कि पूरी दुनिया में सिर्फ और सिर्फ एक ब्यक्ति ने पहार तोड़ा है, वो भी बिहार का, IES, IPS, डॉक्टर, इं बिहारी, बिहार के लोग सिर्फ एक काम करें, कि अगर हम भोट बिहार में बिहार के नेता को देंगे, तो अपने बच्चे का इलाज भी बिहार में कराएंगे, अपने बच्चों को पढ़ाएंगे भी बिहार में और अपने बच्चों को नोकरी भी बिहार में दिलाएंग मनीजी आप नौ महीने जेल में रहे इस दौरान आपने कुछ लिखा या कोई फ्यूचर प्लानिंग किया कि हाँ मैंने एक डायरी लिखा मैं अटल भीयारी बाजपई के कभिताओं को पढ़ता था उनके किताब को पढ़ता था हरिसंकर परसाई के किताब को पढ़ता था रमधारी से दिनकर के किताब को पढ़ता था और मैंने एक डायरी लिखा है बस मैंने कहीं पढ़ रहा था मैं कहीं प सपना देखा है ना उससे भी ज़्यादा खूबसूरत होगा लेकिन अगर आप सच्चे मन से कड़ा परिश्रम करते हैं तो और एक ना एक दिन मुझे पता है कि बिहारियों ने जो सपना देखा है ना उससे भी खूबसूरत अपना बिहार बनेगा, नया बिहार बनेगा, समरीद बिहार बनेगा, मैं दावे के साथ कहता हूँ, मनीश जी एक सवाल आप से है, कि हम सुन रहे हैं आपको, आपने बताया आपके मा के साथ, आपके फैमिली के साथ, सब के साथ गलत बिहेव किया गया, वो एक क Next Hey नोग कूल दोड़ते रही कुछ लोगों ने अस्वासन दिया कुछ लोगों ने साथ दिया बहु इस माने मुझे टूटने नहीं दिया मेरा भाई जिससे मान पहले जो है एक महीना पे 15 दिन पे बात करता था हूँ अपना कंपनी में कामकरता था Ses trek tag में काम करता था उसकी साधी भी हो चुकी है मा के बाद सबसे ताकतवर अगर कोई उभरा तो वो मेरा भाई था मेरे पिता जी जो अपने पैंसन का पैसा निकाल के दिये है तब मेरा बेल हुआ है पैंसन का पैसा निकाल के दिये है पैंसन का पैसा तब मेरा बेल हुआ है और म कि सब्सक्राइब आप से, शोटा से सवाल ये आप से, आपने बोलब सद्टा में आएंगे, चीजों को ठीक करेंगे, क्या लिए लिगता है एक आम आदमी को नियाय मिलना कितना मुश्किल है? बिहार के जेल में, बेउर जेल में मैंने देखा कि जो single murder case है जिसमें Supreme Court का guidelines है कि 14 साल के बाद board बिठा के अगर single nature अगर ये है कि जमीनी भिवाद में कभी कभी intention नहीं रहता है लेकिन हो जाता है तो 20 साल की सजा होती है, 14 साल में सजा पूरा होता है और board बिठा के जो है उन्ह को जेल में सड़ रहा है लेकिन board बैटता है लोगों को छोड़ा जाता है आप देखें बिहार में एक नेता जी को छोड़ा गया एक अपराधी को छोड़ा गया बिहार में board बिठा के नियम चेंज करके उन लोगों को छोड़ा गया लेकिन बिहार के भोले बाले जो बिहार के बेऊर जेल में और दूसरे केंद्रिये कारा में और मंडल कारा में जो सड़ रहे हैं उनके लिए सरकार बोड नहीं बिठा रही है और उनको नहीं छोड़ रही है इस परकार से तो अतिचार होता है मनिश जे आप बोले मा को लेकर करांती कारी कदम उठाने के लिए अची बात है लेकिन आपको लगता है और भी जो यूटूबर्स है उसके लिए आप कुछ कर सकते हैं देखे मैं सभी यूटूबर से कहना चाता हूँ और परसांत की सोर के बारे में क्या सोचते हैं वो भी मजदूरी वेरुजगारी की बात करते हैं मैं इसलिए भी नहीं बोलूँगा वो अभी तक बिहार को कुछ नुकसान नहीं पहुचाए हैं वो अपना काम कर रहे हैं पदियात्रा कर रहे हैं वो अपना काम करें बिहार के विकास में वो अपना योगदान दे वो उनका काम है बहु सारे इवा नेता हैं बिहार में वो लोग अपना अपना काम कर रहे हैं लेकिन जो अल्रेडी कुर्सी पे बाइट के बिहार को बरबाद किया है उससे तो मैं सवाल पूछूँगा और जितने भी यूट्यूबर है मैं आप लोगों से कहना चाहता हूँ थोड़ा सा सब्दों का सही तरीके से चैन करके जैसे पहले मेरे साथ ये हुआ कि मैंने बहूत बार आवेस में आके गलत सब्दों का चैन किया आवेस में आए आवेस में आना कोई गलत चीज नहीं है लेकिन आवेस में आके भी सब्दों का सही चैन किया अभी मैं आवेस में हूं मेरे अंदर आख जल रहा है लेकिन आज थो मैंने कुछ गलस सब्दों का इस blij कर आप लोग जो है यूट्यि बनना चाहते हैं और उसे कुछ करना चाहते हैं तो आप इतना ध्यान रखें कि आपका वेडियो सवाल यहीं पर खत्न नहीं हो रहें सवाल बहुत सारे हैं और मनुश करशक पूछना एक बार फिर से तालियों से स्वागत करते हैं, ब्रेक के बाद भी, और मनिश केशप धड़ा-धड़ सवालों का जवाब दे रहे हैं, emotions इनकी आखों में मैं बैठ के देख पा रहा हूं, क्योंकि हमारी इनकी दूरी कम है, और जब यह भर-भर आते हैं, तो इनकी आख के दोनों कोर में पानी आता है, तो आप समझ पाएंगे कि दिल से भरे हैं, आग तो इन्होंने दिखाई हैं, लेकिन उस आख को अब सार्थक तरीके से पॉजिटिव वे में ले जाना चाहते हैं, इसलिए हाँ जोड़कर सभी यूट्यूबर से भी अपील कर रहे हैं, जितने भी मीडिया परसन से उनसे भी अपील कर रहे हैं, कि समल कर बोलिए, तथ्यों पर बोलिए, और भाववेश में आकर कुछ भी मत बोल दीजिए, अगला सवाल हम लोग ले ले लेते हैं, चार उप्सन था, लेकिन उसमें मनीज कस्यप का उप्सन नहीं था, लेकिन कॉमेंट में लोगों का जवाब था कि बिहार को मनीज कस्यप चाहिए, तो उसके बारे में आप क्या, लोग कॉमेंट में कर रहे था, लेकिन जो लोग कॉमेंट कर रहे था, उसमें था कि बिहार को मनिस कसे अब चाहिए बिहार लोगों ने नॉन अफ दीज से लिक्ट किया है अब ज़रा सोचिए ये सौभागे की बात है अपना देश कितना खुबसूरत है कि अटल वियारी बाजपे जो राष्ट धर्म और पंच जन में पत्रकारिता करते थे उन्होंने अपने बायोग को देश के लोग समझे और उन्हें परधान मंत्री की कूर्सी पर बिठा दिया यानि पत्रकार जो है अपने देश में परधान मंत्री की कूर्सी तक पहुंच गया और अब नया जबाना है यूट्यूबर को लोग जो है इतना प्यार दे रहे हैं इतना चार हैं कि चार गो नेता जी लोग उनके दिल में घर बना लेंगे तो चार ओप्सन में नाम हो ना हो फर्क नहीं पड़ता है, कमेंट में तो अपना नाम जरूर रहेगा, उनके दिल में अपना घर जरूर रहेगा। सुर्खियों में रहने के लिए मुंबई के सडकों पे और बॉली बूड में और ना जाने कहां कहां किस परकार से नाटक करते हैं लोग कोई दिकत नहीं, हम सुर्खियों में रहने के लिए अगर लोगों के समस्याओं को सही धंग से दिखा देते हैं, तो कौन सा गुनाह कर और हमारे सुर्खियों में बने रहने से अगर बिहार का भला हो जाए, बिहार के लोगों का भला हो जाए, गरीबों का भला हो जाए, मजदूरों का भला हो जाए, हमारा तो सुरू से जिस दिन जल से निकला, उसी दिन कहाता है कि मजदूरों का 25 लाक का इंसूरेंस करे बि भी हाथ्सा होता है तो बीया तरकार 25 रुपिया दे और इसके लिए अगर मनीशक स्यप सुर्खियों में बना रहेगा तो ये तो मेरे लिए सोभागे की बात है और ये आरोप नहीं है मेरे लिए गर्ब की बात है मैं जाती नहीं पूछूँगा जाती और गर्णा में कुछ काॉंटिंग होई है आपकी है अंगरेजों ने गारणा किया था बहुत फाइदा हो अंगरेजों ने भारत में किया था उससे जैन लोगों का परसेंटेज पता है भारत में कितना है जैसा कि मुझे जनकारी है थोड़ा उपर नीचे हो जाए तो मापी पुरे भारत में जैन लोगों का परसेंटेज 1% से भी कम है। लेकिन पूरे भारत के एचुक सन स्टीटियूट पे, पूरे भारत के बिजनस पे, पूरे भारत को होस्पिटल पे 60% कब जा है। उन्होंने कभी यह नहीं सोचा कि हमारी संख्या कम है तो हमारी भागेदारी नहीं हो सकती है, हमारी इस्सेदारी नहीं मिल सकती है, उन्होंने उसी को ताकत बना लिया, इसराइल, इसराइली लोग जो है, सिर्फ और सिर्फ 93 लाथ हैं, उन्होंने उसको ताकत बनाया, तो ज हो रहा है अभी जो है दिल्ली कभी पटना कभी दिल्ली कभी बिहार में तुफान मचा हुआ है कभी वो तुफान दिल्ली में आ रहा है इन तुफान के बीच में कभी चर्चा हुआ छे महीना बाद फिर से अगर आपने मौका दिया तो आप ही के चैनल में आके पूछूंगा कि बिहार में बाढ़ आया है आज बता रहा हूं छे महीना पहले बता रहा हूं भविस्वानी कर रहा हूं कि बिहार में छो महीना बाढ़ आने वाला है बचा लो ना बिहार को नदी से नदी को जोड़ दो जोड़ दो बिहार को बचा लो PMCH में जो है कि Bihar में जितने भी सरकारी अस्पताल है कम से कम अगर आप सक्छम है तो एक एस्ट्रेचर खरीद के दे टाकि लोगों का जान बचेगा एक एस्ट्रेचर खरीद के दे मैं इस परकार की बात करता हूँ तो ये तो गुनाँ नहीं है और जातिये जनगर्णा जो बिहार सरकार कराया है तो ये भी जनगर्णा करा लेगे कौन से जाती के कितने बच्चे जो है बिहार से बाहर जाके पढ़ते हैं कौन से जाती के कितने लोग बिहार से बाहर जाके मजदूरी करते हैं और कौन से जाती के कितने लोग जो है वो सरक विखार को बचाने के लिए अगर गणा किया होते तो सायद जो है आज तक बिहार जो है न वो बन चुका होता यह जो अभी सेनारियो है उसमें कौन अगर सभी गलत ही हैं कोई करने का मादा नहीं रखता है सब बोलने वाले हैं तो नेता है कौन बिहार में कुछ नेता है अच्छे नेता है पार्टी किसी एक पार्टी का नाम नहीं रखूंगा हर एक पार्टी में है नहीं हर एक पार्टी तो ठीक है ना पहले तो पार्टी आएगी ना बाद में लोग आएगी नहीं तो पहले अच्छे नेता आना चाहिए पार्टी तो पूरा अचैनल गहें coalition के सम्रीज बिए और सम लेकिन ब सकाने में आपका हमारा हमसबका जोगदान रहेगा एकदम, definitely उस्राज का विकास हुआ है, बिहार में ज्यादा मंदिर है कि साउथ में ज्यादा मंदिर है, साउथ में ज्यादा मंदिर है, मंदिर के आसपास जो है लोग दूर दूर से आते हैं भगवान का दर्शन कर दें, भगवान तो यहीं कहते हैं कि हमारे होते हुए जो है कोई भू पती जो है, cancer hospital चला रहा है, university चला रहा है, वो क्या कर रहा है, भगवान के नाम पे कोई राजनीती नहीं कर रहा है, वो तो भगवान का मंदिर बना दिया और भगवान के द्वारा जो है लोगों का भिकास कर रहा है, स्रीडी मंदिर को देख लिजे, south में बहुत सारा मंदिर इवन बिहार में भी एक हनुमान मंदिर है, station के पास, अचार कुनाल किस और का बहुत बड़ा योगदान है, उनके वज़ा से अथक प्रयास से वो बन पाया, वो मंदिर बन पाया, वो मंदिर पांच-पांच अस्पताल बिहार में चलाता है, अब राम मंदिर बनेगा तो म पूरे देश का भी कास होगा, ये आस्तिक लोगों को समझ में आएगा, नास्तिक लोगों को नहीं समझ में आएगा, और वो लोग उल्टा सिधा सवाल जरूर पुछेंगे, इशारा किस तरफ है आपका, भी हम लोग पकड़ बार हैं, जिनको राम पर भरोसा नहीं है, उन सब को लाएं, और राम को पता है कि किसको लाना है, राम को हम लोग नहीं पता सकते हैं, कि राम जी इनको ला दीजे, जो चुनाव के समय में घूम घूम के मंदिर में जाके टीकाव का लगाते हैं, और संजोक से ऐसे के जगा पे ऐसे करते हैं, ऐसे भी करना चाहिए, इस कुछ लोग जाते हैं यहां प्या करते हैं इसे तो ऐसे वाले का तो भागे राम जी देख ले रहा है सीधे उपरे से दिख जा रहा है तो राम को पता है कि किसको लाना है और राम जिसको भी लाएंगे वो सही व्यक्ति को जो है 2024 में जरूर लाएंगे 2024 से पहले मनीश करशप सही व्यक्ति को चुन पाएंगे सही पाठी को चुन पाएंगे मैं भारत का नागरिक हूँ भोड़ देने का मुझे अधिकार है अगर मैं जेल में नहीं गया अगर साजिस करके मुझे फिर से जेल में नहीं डाला गया क्या पता मैं यहां से निकलू प अगर मैं जेल में नहीं गया तो मैं सही व्यक्ति को जरूर भोड़तूँगा। दिल में कौन सी कसक है कौन सी आवाज आ रही है। दिल में बस एक ही कसक है कि आए देश का हरेक कोना जो है वो विकास के रास्ते पे आ चुका है और विक्सित हो रहा है। आज भी बिहार जो है भारत का किसी भी राज से 40 साल पीछे और बिहार की राजधानी पटना जो है किसी भी राजधानी से 40 साल पीछे और कोई सवाल अगर है तो बनाबर में खाड़ा किया जाए तो कि बिहार में सरकार गीरेगी और सरकार कभ गीरेगी कैसे गीरी की सरकार गीरने के दो चारी रास्ते हैं या तो सरकार सडक से गीरेगी या फिर सरकार संसत से गीरेगी मनीश कस्यफ कौन सा रास्ता जो है वो अक्तियार करेंगी या कोई तीसरा भी कल्प मेरी जरूरत भी न पॉलिटिकल पार्टी से मैच करती है। बादा जी जो है इस वतंतरता से ना नीयर रहे सब डेटा है इतना वीडियो में बोलता हूँ अगर ऐसा नहीं रहाता तो इस अभी निकाल के बना चुका होता है मेरे खिला वीडियो, हम देश से प्यार करने वाले लोग है, हम देश की मिटी को चूमने वाले लोगों में से ह जरूरत ही नहीं पड़ेगी, जरूरत ही नहीं पड़ेगी, हम बिहार में लोगों के बीच में रहने वाले लोग है। हम पहले भी थे, अभी भी हैं और भविस्टे में रहेंगे। हाँ कभी कभी दिकत होगा, तो बाउंसर को रखना पड़ेगा किस के लिए। जो लोग जो है साजिस करते हैं हम लोगों के खिलाप उनके खिलाप अपने आपको बचाने के लिए रखना पड़ेगा ये चीज़ है लेकिन मुझे नहीं लगता है कि बिहार और देश में मनिस कस्यप को घूमने के लिए कभी बाउंसर की जरूरत पड़ेगा मुझे नहीं चुकि हमारा जो करेज है ना उस सेर का करेज है और बिहार ही नहीं देश के हरे कोने में मा जो है ना सेर बेटा पाइदा करती है बस उस बेटा को जानने की जरूरत है कि मेरी मा ने जो है मुझे सेर पाइदा किया जिस दिन आप सभी को सब को हम सभी को पता चल जाएगा न कि कुछ सोचा है अब बता ये 18 को केस हुआ है मेरा ससूर कौन बनना चाहेगा क्यों कोई नहीं चाहेगा अरे मेरे उपर 18 केस है साधी होगा उसके अगले दी नहीं पूलिस गिरफतार करके जेल में डाल देगा तो कहीं किसी दिन कहीं बेलोल तूट गया कहां कहां जाएंगे तामिल अड़ो में चार गो अलग अलग जगा पे केस हुआ चैनाई में हुआ वहां से 450 किलोमेटर दूर मदरही में हुआ वहां से 300 किलोमेटर दूर किरिशनागिरी में हुआ वहां से 300-300 किलोमेटर दूर तिरिपूर में हुआ आप लोग गूगल पे सर्च मार लिजेगा डिस्टेंस इतना ही है अब बताइए उधर जाके तारिक जोगाएंगे कि बिहार में जो केस है उधर जाके तारिक जोगाएंगे तो मेरा तो ससुर कोई बनना नहीं चाहेगा लेकिन मां की तो है उम्मीद है कि इस बार तो हो जाएगा कुछ न कुछ नहीं ऐसा मैंने नहीं सोचा है मेरी मां को दो बेटा है एक बेटा जो है मेरा चोटा भाई है वो मां को देख लेगा और मैं बिहार और देश के लिए समर्पित हूँ अब बोलूंगा मैं उधर मेरी मम्मी को बीपी का विमारी है अगर मैं कुछ भी यह बोलूंगा तो फिर फिर वो गोली खाने लगına ने अब की मासे बहुत सारी बातें की और बीपी को कम करने के हमने भरसक कोशिश कि कोई अपराध हमें इतना खुपसूरत देश भारत ओ घे लिखा है गरीばい वह पारे शो कड़ pół रूपिय के एता अट नगे खोड़िकिन ने लिखा है तो कि पूचना चाहता हुँ और रिख मेरे पास सो अगे होता तो लेघर का कुरकी पूर को जा शने अगे और को जाना है भीकों बड़ाद किया थestra यृट का कुरकी कि नखीक करना को चाहिए और आज बिहार में रामराज आज आज आएगा लेकिन बिहार में अभी तो रामराज नहीं है। कितना मुश्किल होगा फिर से आपने पूरे सेटब के साथ सब्सक्राइब कर आकर उसी तरह की रिपोर्टिंग करना है। बाड़ा का फ्लैट जो हैं सीज नहीं किया जाता है। मिरे रूम पे अगर evidence cał्ग मिला उनस लोगों को लैपकब उपटप जो भी मिला ले जाते है evidence ले जाते हैं वो मेरा कब से कम room नहीं सीज़ करते हैं 9-10 महीना से मैं उसका वाड़ा दे रहा हूँ अभी भी दे रहा हूँ यह चीज़ है मुझे जीरो पे लाके खड़ा करने का प्रयास किया गया है जीरो पे और मैं जब 9 महीना जेल के अंदर था तो मुझे लगा कि जिन्दगी में जेल गेट पे भारत के किसी भी कोने में इतना भीड नहीं देखा है आप लोगों ने देखा होगा तो आप लोग बताईएगा मैंने नहीं देखा है एक सधारन से यूटीवर को लोगों ने भर-भर के इतना प्यार दिया कि मुझे लगा कि मैंने जहां छो और मुझे इस बात का गर्भ है और वहाँ पर अगर आप बेओर जेल पर रहते न तो वहाँ पर पटा चलता कोई नहीं था कोई बिदायक का बेटा वहाँ पर नहीं था खड़ा मेरे इंतिजार में कोई नहीं था कोई अमीर कोड़ोरपती नहीं था रिक्सा वाले ठेला वाले जो भी सुनते थे मनिसकस्यप निकले गा एक दिन पहले भी उतना ही भीड था और अगर टाइम फिक्स रहता बता दिया होता सरकार की 12 बज़े एक बज़े या आज छोड़ देंगे तो उस भीड से दसमुना जहर खा के लोग मर गए थे मैं वहाँ पे जाके वीडियो बना रहा था तो कुछ साजिस करने वाले लोग जो है मेरे खिलाप बत्तमी जी किये गाली गलोच किये वीडियो बनाया वो वीडियो वाइरल हुआ नवादा में जेल जाने की पहले की कहानी बता रहा हूँ जिस में कुछ लोगों ने मुझे गाली दिया उसी नवादा में जेल से निकलने के बाद मैं गया तो सड़क पे रोक के वहाँ की ओरते जो है मुझे तिलक लगाई और मेरा आरती की तो मनीश का से अब तो छोटा लकीर खीच के गया था और जेल से बाहर आया तो देखा ये लक बात नहीं होती कि मैं आपके बगल में बैटके इतना देर का इंटर्व्यू दे सकूए बहुत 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 शुक्रिया मनिश कश्यप आपका आपने समय निकाला और आपने बात बताई और इस बात को आपने माना कि कभी कभी भाववेश में बहुत सारी चीज़े निकल जाती है मनिश कश्यप के लिए बार जोरदार तालिया क्योंकि मनिश कश्यप ने अपने दिल की बात रखे और आज तक मनिश कश्यप ने किसी भी टीवी चैनल को इतनी देर का कोई इंटर्व्यू नहीं दिया अपनी मन की बात नहीं बताई निउज 18 पर आप आए इसके लिए आपका एक बार फिर से हम शुक्रिया कहना चाहेंगे बहुत-बहुत धन्यवाद कि आपको धन्यवाद देना चाहता हूं कि आपने छोटे से गाओं के एक छोटा सा यूटीवर को ये मौका दिया और इतना बड़ा प्लेटफॉर्म दिया अपनी बातों को रखने के लिए तो इसके लिए News 18, News 18 के सारी टीम को आपको और सामने जितने लोग बैठे हुआ हूं उन सभी को धन्यवाद और आप लोगों से बिनती करूँगा जितने भी new channel वाले हैं मौका दीजिए आप लोग अगर मौका देंगे तो हम लोगों के बीच से कोई चंद्रगूप और जब आप लोग मौका देते हैं तो हमें बहुत अच्छा लगता है